Hello friends, good morning, welcome to my channel stree life style. तो फ्रेंड्स, आज मैं उठने वाली थी मॉर्निंग में फोर ए एम पे और मैंने अलार्म भी लगाया था, मगर मैं उठी थी पाँच बजे, तो मैं जल्दी नहीं उठ पाई थी आज चार बजे, इसलिए फिर पाँच बजे उठी। उठने के बाद फिर फ्रेश वगैरह होके और आ गई थी यहाँ पर स्टडी करने के लिए। और चाय अभी मैंने नहीं बनाया है, चाय मैं बाद में बनाऊँगी। फिर उसके बाद वन आवर से भी मतलब थोड़ा ज़्यादा ही study की थी मैंने। उसके बाद फिर गई थी मैं चाय बनाने के लिए और फिर चाय बना कर के वापस से स्टडी करने चली जाऊँगी। और सुबह मैं लाइव भी आई थी, अगर आप लोगों को लाइव आना हो तो आप मुझे कमेंट कर देना। मैं सुबह हो सकता है कि कल फिर से लाइव आऊँ और पता नहीं कल कितनी बजे उठ पाऊँगी, क्योंकि रात को सोने में बहुत ही लेट हो जाता है, तो इस वजह से। और रात को बारह एक बज गई थी सोने में, तो फिर सुबह उठने में देर हो गई थी आज। पर कल कोशिश करूँगी कि फोर ए एम पे उठ पाऊँ और आज स्टडी अच्छी करने की कोशिश करूँगी। यही सोचकर मैं जल्दी उठी हूँ। तो अब देखते हैं आज का दिन कैसा जाता है, पर पूरी पूरी कोशिश करूँगी कि आज के दिन को प्रोडक्टिव बना पाऊँ। यही इसी सोच के साथ आज मैंने study की शुरुआत की थी और अभी तक सब कुछ अच्छा भी हुआ। तो फिर मैंने सोचा कि थोड़ा चाय पी के और अपना मूड फ्रेश कर लिया जाए, क्योंकि चाय पीने के बाद में थोड़ी एनर्जी अलग ही होती है। जो टी लवर्स है वो बहुत अच्छे से जानते होंगे इस चीज़ को। फिर पढ़ने के बाद मैं रीजनिंग पढ़ी थी, उसके बाद थोड़ी देर मैंने साइंस भी पढ़ी थी। तो मतलब आज मैंने मॉर्निंग में ही थ्री सब्जेक्ट पढ़ लिए थे थोड़ा बहुत। और रीजनिंग मैंने वो जो बुक दिखाई थी आपको उसी से मैं अब करूँगी, क्योंकि वो रीजनिंग की बुक बहुत ही अच्छी है। और यहाँ पर हनु मेरे लिए और उसके लिए बना रहा था टेंग, ये लेमन फ्लेवर वाला है। तो ये मतलब एकदम जैसा नींबू पानी होता है वैसा ही टेस्ट देता है। तो हनु यहाँ पर ये बना रहा था, तब तक मैंने सोचा मैं क्लीनिंग वगैरह का काम कर लूँ, तो फिर मैं बेड वगैरह अरेंज करने लग गई थी। और जो एन सी आर टी सार संग्रह की बुक है मेरे पास, जिससे भी मैं जी के पढ़ रही हूँ, तो फ्रेंड्स वो बुक भी बहुत अच्छी है, उसमें बहुत कुछ है पढ़ने के लिए। पहले मुझे लगा था कि हाँ उसमें मतलब वन लाइनर क्वेश्चन टाइप से ही है, बट हाँ उसमें वन लाइनर क्वेश्चन में ही इतनी सारी नॉलेज है कि अगर हम उसको भी पढ़ें तो भी हमारे लिए काफ़ी होगा। तो अभी मैं कोशिश कर रही हूँ उसको ही पढ़ने की। और जी के अभी मैं वहीं से पढ़ रही हूँ। और फ्रेंड्स, मैं आपको अपने बारे में बता देती हूँ। मेरा नाम संगीता है और मैं राजस्थान की रहने वाली हूँ, लेकिन करंटली मैं एमपी में रहती हूँ। और अभी मेरे हस्बैंड का जॉब हमसे थोड़ा दूर है, हम जहाँ रहते हैं उससे, तो यहाँ पर मेरा बेटा और मैं हम दोनों रहते हैं और हस्बैंड भी दो चार दिन में आते रहते हैं मतलब। तो ऐसा चल रहा है अभी लाइफ में। और अपनी पढ़ाई कर रही हूँ मैं, शादी के बाद फिर से अपनी पढ़ाई स्टार्ट करी है मैंने, गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रही हूँ फ़िलहाल। तो मैं चाहती हूँ कि रेलवे में मेरी जॉब लग जाए, इस वजह से मैं रेलवे एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करती हूँ और अपनी जर्नी आपके साथ यूट्यूब पे शेयर करती हूँ। तो और मैं कोटा से मैंने अपनी स्टडी पूरी की है, बट अभी जो मैं जाती हूँ मम्मी के गाँव में, वो मतलब मैं सवाई माधोपुर साइड से हूँ, क्योंकि हमारे खेत वगैरह वहीं हैं, तो मम्मी और अब उधर ही शिफ्ट हो गए हैं, तो वहीं पे रहते हैं। और कोटा से ही मैंने 2009 में दसवीं करी, उसके बाद फिर 2011 में मैंने बारहवीं करी और ट्वेल्थ में मेरा सब्जेक्ट पीसीएम था। उसके बाद फिर आ, मैंने अपना डिप्लोमा किया और डिप्लोमा के बाद से फिर एक साल मैंने जयपुर में जॉब भी की थी, एमएनसी कंपनी में प्लेसमेंट हुआ था हमारा कॉलेज के थ्रू, और मैंने गवर्नमेंट कॉलेज से ही किया हुआ है अपना डिप्लोमा। तो उसके बाद फिर शादी के बाद जॉब वगैरह छोड़ के फिर मैं अपने हस्बैंड के साथ ही चली गई थी। तो फिर उसके बाद से अभी तक ना कोई जॉब करी है और ना पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान दे पाई हूँ, क्योंकि जस्ट बाद में ही फिर हनु आ गया था, इस वजह से इतना ध्यान दे नहीं पाई। बट अब एक गिल्ट सा महसूस होता है मुझे कि हाँ यार, मुझे भी पढ़ना चाहिए और मुझे भी जॉब लग के दिखाना है, क्योंकि इतना टाइम वैसे ही ऑलरेडी वेस्ट हो चुका है और अभी मेरे पास टाइम बचा है एज के अकॉर्डिंग कि अभी मैं गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स फाइट कर सकती हूँ। तो मैंने सोचा कि जब तक मेरी एज है कि जब तो जब तक तो मैं अपने अटेम्प्ट दूँ और बाकी लगना या ना लगना ये तो बात की बात है, लेकिन मैं कोशिश तो करूँ। और इसी सोच के साथ मैंने फिर से अपनी स्टडी स्टार्ट करी और मैं चाहती हूँ कि जल्दी से जल्दी मैं अपनी जॉब पा सकूँ और इतनी अच्छी मैं अपनी स्टडी कर पाऊँ, ताकि मैं ये प्रूव कर सकूँ कि हाँ शादी के बाद भी हम गर्ल्स बहुत कुछ कर सकते हैं और अपनी जॉब ले सकते हैं। क्योंकि कोई भी जब मुझसे पूछता था कि आप क्या करते हो, कि आपने मतलब इंजीनियरिंग डिप्लोमा कर रखा है, उसके बाद भी आप अब भी चाहो तो बहुत कुछ कर सकते हो, तो यही बातें फिर मुझे एक तरीके से गिल्ट महसूस करवाने लगी कि यार मैंने इतनी पढ़ाई करी, इतना पैसा वेस्ट हुआ पढ़ाई में, मेरा टाइम वेस्ट हुआ। और ये नहीं कि मेरी परसेंटेज भी अच्छी ना हो, हमेशा आज दिन तक मैं कभी सेकंड भी नहीं आई हूँ, चाहे वो कोई सी भी क्लास हो या कॉलेज हो। तो फिर मैंने सोचा कि इस वजह से मुझे अपनी प्रिपरेशन दोबारा से स्टार्ट करनी चाहिए और मैंने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी और वही जर्नी मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ। और मैं जानती हूँ फ्रेंड्स कि मेरी जैसी और बहुत सारी गर्ल्स हैं जिनको बिल्कुल भी शादी के बाद ये महसूस नहीं हुआ कि उनको स्टडी करनी चाहिए, लेकिन अब जब उनको लग रहा है कि हाँ हमने बहुत बड़ी गलती कर दी अपनी स्टडी को छोड़ के और अपने ऊपर ध्यान ना दे के कि हाँ हम भी लाइफ में कुछ कर सकते थे, तो हमें अभी भी हार मानने की ज़रूरत नहीं है। हम कोशिश पहले भी करते, हो सकता है पहले हमारी जल्दी जॉब लग जाती है, अभी थोड़ा लेट लग जाएगी, मगर हम कोशिश अब भी कर सकते हैं और अभी भी ज़्यादा देर नहीं हुई है, हम अपनी जॉब पा सकते हैं। तो इसी पॉजिटिव सोच के साथ मैंने भी अपनी स्टडी करना स्टार्ट कर दिया है और मुझे पता है कि अगर मैं अच्छे से स्टडी करूँगी तो एक ना एक दिन मेरी जॉब ज़रूर लग जाएगी, क्योंकि अभी मेरे बहुत सारे अटेम्प्ट बाकी हैं और उनको मैं दूँगी। जब तक जॉब नहीं लग जाती तब तक ट्राई करती ही रहूँगी, चाहे मुझे कितनी भी बार एग्ज़ाम देना पड़े, क्योंकि इससे जो हमारे अंदर एक गिल्ट है कम से कम वो तो दूर हो जाएगा कि हाँ हमने लास्ट टाइम तक कोशिश करी थी और हमारी जॉब हंड्रेड परसेंट लगी जाएगी। मगर अगर वन परसेंट भी नहीं लगती है तो हमें एक सेटिस्फेक्शन ज़रूर मिल जाएगा अपनी लाइफ में कि हाँ मैंने कोशिश ज़रूर की थी और मैं उसी कोशिश को जारी रखने के लिए और अपने सेटिस्फेक्शन के लिए ये ज़रूर करूँगी। और आपसे भी मैं यही कहना चाहती हूँ कि आप भी अगर मेरे जैसी सिचुएशन में हो, बेबी है आपके पास, तो आप भी धीरे धीरे पढ़ो, वन या टू आवर ही डेली पढ़ो, लेकिन ज़रूर पढ़ो, तो एक ना एक दिन हम भी ज़रूर सक्सेस हो जाएंगे। और बाकी तो भगवान की मर्ज़ी है जो होगा, पर मेहनत का फल हमेशा इंसान को ज़रूर मिलता है। कि आपने देखा होगा कभी भी हम जब पढ़ाई करते थे टेंथ ट्वेल्थ में, तो हम जितना पढ़ते थे ईमानदारी के साथ उतनी परसेंटेज हमारी बनती ही थी। मैंने हमेशा जितनी पढ़ाई करी है भगवान ने मुझे उतनी परसेंटेज ही दी है। तो अभी भी मुझे होप है कि मैं मेहनत कर रही हूँ तो मुझे ज़रूर अपना जो मेहनत का फल है वो मिलेगा। और आप लोग भी इसी उम्मीद के साथ अपनी मेहनत को जारी रखिए और मुझे भी मोटिवेट करते रहिए अपने लाइक, शेयर और कमेंट से। और आप कुछ भी पूछना चाहते हैं आप लोग तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए और वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और आप लोगों की स्टडी कैसी चल रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मुझे आपके कमेंट्स का हमेशा इंतज़ार रहता है। तो मैं फ्रेंड्स, मैं तो बस यही कहना चाहूँगी कि सबकी बातों को इग्नोर करके और अभी सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, क्योंकि ये जो हमारे पास दो तीन साल का टाइम है, अगर इसको हम बातें सुनने में गंवा देंगे, दूसरों के ताने सुनने में, तो फिर हम कुछ नहीं कर पाएंगे। इसीलिए दूसरों को इग्नोर कीजिए और अपने ऊपर ध्यान दीजिए। Bye bye, take care.